यदि आप किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत भरना चाहते हैं, उस स्त्री को पल भर में अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, तो आप इस वशीकरण टोटका को घर बैठे कर दीजिए। सिर्फ एक बार आपको करना है, चमत्कार देखिएगा, हमेशा हमेशा के लिए आपका प्यार, वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी और आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर देगी। जैसे ही आप इस वशीकरण टोटका को घर बैठे कीजिएगा, उधर वह स्त्री आपके प्यार में टपना शुरू कर देगी, आपके पास फोन करना शुरू कर देगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। प्यार रूठ गया है, छोड़कर चला गया है, कोई बात नहीं है, बस आपको इस वशीकरण टोटका को सिर्फ एक बार करना है, फिर चमत्कार देखिएगा, आपका प्यार आपके बगैर नहीं रह पाएगा। इस वशीकरण टोटका का यह फायदा है कि ये बहुत ही फास्ट काम करता है और एक बार वशीकरण हो गया तो हमेशा हमेशा के लिए इसका असर रहता है, जिससे कि आपका प्यार हमेशा आपका ही रहेगा। बहुत सारे लोगों का समस्या होता है कि गुरुजी, हम जिससे प्यार करते थे वो भी हमसे प्यार करती थी और अभी क्या है कि वो किसी और से प्यार करने लगी है, यानी कि प्यार में धोखा मिलता है। बहुत सारे लोगों को ऐसा होता है, ठीक है ना। तो आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये ध्यान देना है कि हमें अपने प्यार को पाना है और प्यार को पाने के लिए ये वशीकरण टोटका करना है। फिर चमत्कार देखिएगा, आपका प्यार आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएगा, आपका प्यार आपके साथ रहेगा, आपके पास रहेगा, आपके बगैर नहीं रह पाएगा। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा विनती है आपसे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। देखिएगा, थोड़ी सी मात्रा में, मानिए कि एक चम्मच आपको सरसों का तेल लेना है, ठीक है ना। सरसों का तेल आपको लेना है एक चम्मच, दो लवंग लेना है, थोड़ी सी मात्रा में अक्षत यानी कि चावल लेना है और इसी से आपको वशीकरण टोटका घर बैठे कर देना है। फिर चमत्कार देखिएगा, आपका प्यार, जिस भी प्यार को पाना चाहते हैं, जिस भी स्त्री को दीवानी बनाना चाहते हैं, वह स्त्री हमेशा हमेशा के लिए आपके वश में हो जाएगी और आपको छोड़कर नहीं जाएगी। आइए बताते हैं कैसे करना है इस वशीकरण टोटका को। देखिएगा, जैसे ही आप एक चम्मच आप सरसों का तेल लीजिएगा, उसमें दो लवंग आप डाल दीजिए, जैसे कि मैंने इसमें दो लवंग डाल दिया है। और जो दो लवंग आप डाले हुए हैं, उसी दोनों लवंग के ऊपर में आप अपने प्यार का सात बार नाम लेकर और आप अपना सात बार नाम लेकर फूंक लगा दीजिएगा, ठीक है ना, इस पे लवंग के ऊपर में, ठीक है ना। और थोड़ी सी मात्रा में अक्षत इस पे डाल दीजिएगा, यानी कि चावल डाल दीजिएगा। और जैसे ही डाल दीजिएगा, आप क्या कीजिएगा, आप इसमें दाहिने हाथ के अंगूठा का बगल का ये जो उंगली है, इसी उंगली से आपको इसको मिलाना है, इस प्रकार से स्पर्श कराना है दोनों लवंग को। दोनों लवंग को मिलाते मिलाते अपने मन में ओम श्रीम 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 आपको बोलना है। क्या बोलना है?
ओम श्रीम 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 आपको अपने मन में बोलते रहना है और बोलते बोलते बस अपने प्यार का चेहरा मन में बसाए रखना है और इस पे फूंक लगाते रहना है बार बार। जैसे ही इतना हो जाए आप क्या कीजिएगा, ये जो सरसों का तेल है, जो लवंग है, चावल है, जिस पे आपने अपने प्यार के लिए टोटका किया हुआ है, वशीकरण किया हुआ है, इस चीज को जितने भी इसमें सामग्री है सभी को लेकर के आपको क्या करना है, किसी भी चौराहे पे जाकर उसी समय आपको मिट्टी को कून करके दबा देना है। इतना ध्यान देना है कि कोई उस समय कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं। ये वशीकरण टोटका आप शाम के समय कीजिए, बहुत बेहतर होगा, बहुत फास्ट काम करेगा। और देखिएगा मेरे प्यार प्रभु भक्तों, मैं आप सभी को एक बात बता दूं कि ये वशीकरण टोटका एक बार में ही असर दिखा देता है। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि वो छटपटा जाते हैं, हड़बड़ा जाते हैं कि हमारा प्यार हमसे बात नहीं कर रहा है। एक दिन में आपका प्यार आपको चाहने लगेगा, मेरा वादा है आपसे। लेकिन क्या होता है कि स्त्री होती है, शर्मीली होती है, घबराती है, वो जल्दी बात नहीं करती है। इसीलिए आप क्या कीजिएगा, इसी प्रकार से आप लगातार दो दिन कर दीजिएगा ताकि वो स्त्री खुद आकर आपसे बात करे, आपसे प्यार करे, आपके बगैर नहीं रह पाए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने भी उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।